ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਕ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬੱਚੇ ਵੇਖ ਕੇ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਵੀ ਬੱਚੀ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਫੁੱਟਬਾਲ ਨੂੰ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰਦੀ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਸ਼ਾਦੀ ਹਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖਲੋਤਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਦੇਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾੜੇ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਵਾਂ, ਨੋਟ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟਣਾ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਸਿਹਤਮੰਦ ਤੇ ਬਾਡੀ ਬਿਲਡਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਐਸ ਐਚ ਓ ਕਿਹਾ ਕਰੋ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਭਰਾ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੋਟੀ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਭਾਈਆ ਇੰਨੇ ਤੇ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਿੰਨਾ ਤੂੰ ਲੰਗਰ ਕਰ ਗਏ ਹੈ। ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਖਾਓ ਰੋਟੀ, ਭਾਵੇਂ ਹੋਟਲ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਢਾਬਾ, ਹੱਸਣ ਲਈ ਹੋ ਜੋ ਤਿਆਰ, ਕਿਉਂ ਜੇ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ JanuBaba. खबर ये है कि ट्विटर पे लड़ाई चल रही है फिल्म स्टार shaan shahid और nusrat javed की। मसला ये है कि shaan ने तस्वीर लगाई इमरान खान की और उन्होंने इस तस्वीर को जब पेश किया और कहा कि ये टाइगर्स आई हैं और ये दुश्मनों के लिए शिकार करने वाली आंख हैं, तो nusrat javed साहब ने shaan साहब को कहा कि आप जाके फिल्मों में काम करें अगर कोई फिल्म है, और उन्होंने फिल्म स्टार shaan को एक्सप्रेशनलेस एक्टर कहा, जिसके जवाब में shaan साहब ने उनको मीनिंगलेस राइटर बोला।
ये भी ठीक है।
अब ये लड़ाई चल रही है और इस लड़ाई के अंदर फिल्म स्टार साइमा जी को भी ले आए और nusrat javed साहब ने कहा आप जाकर साइमा जी का मुजरा देखें। अब मसला ये है जो पाकिस्तान के दोनों सेलिब्रिटीज़ हैं वो ट्विटर पर लड़ रहे हैं और अब लोगों से पूछते हैं कि वो इन दोनों के बारे में इस लड़ाई के क्या कहते हैं। तो फिर आए JanuBaba के साथ। कैसी हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप सुनाएं?
जी बिल्कुल ठीक है। ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਕੰਧ ਚ ਵੱਜਾ। इस लड़ाई के बारे में आप क्या कहती हैं?
ਮੈਂ ਤੇ ਬਸ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਰਲ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਨਾ ਘਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਨਾ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ।
ਵਾਹ, ਵੱਡੀ ਗੱਲ। ਲਓ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੁੜੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜਦੋਂ ਗਲੀ ਚੋਂ ਲੰਘੇ ਤੇ ਬੱਤਕਾਂ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਪਾ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਤੇ ਬੱਤਕਾਂ ਦੰਦੀ ਵੱਢ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। shaan की और nusrat javed की हो गई है ट्विटर पे लड़ाई।
मेरे ख्याल से तो लड़ना चाहिए ही नहीं। यह है कि हम तो shaan को ही सपोर्ट करेंगे क्योंकि वो हमारे मुसलमान भाई हैं।
ते nusrat javed मुसलमान भाई नहीं है?
नहीं, वो तो उनको तो मैं खैर नहीं जानता, मैं तो shaan की फिल्में वगैरह देखता हूँ और उनका ही फ़ैन हूँ।
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਚੌਂਕ 'ਚ ਘੋੜੇ ਲੱਗੇ ਹੋਣ ਉੱਥੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਘੋੜੇ ਚੱਲ ਚੱਲ ਚੱਲ। फिल्म स्टार shaan shahid और जर्नलिस्ट nusrat javed की लड़ाई हो गई है ट्विटर पे, उस पे आप क्या कहती हैं?
जो जो इमरान खान की तस्वीर लगाने पे हुई?
हाँ हाँ, इमरान खान की तस्वीर लगाने पे जो गर्मी सर्दी हुई।
हाँ, तो अगर shaan ने इमरान खान की तस्वीर लगाई, नुसरत साहब नवाज शरीफ की लगा दें।
ਵਾਹ, ਬੜੀ ਗਹਿਰੀ ਬਾਤ ਕੀ ਆਪਨੇ। ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਕ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬੱਚੇ ਵੇਖ ਕੇ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਵੀ ਬੱਚੀ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਫੁੱਟਬਾਲ ਨੂੰ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰਦੀ।
मैं ये समझता हूँ कि हर आदमी की अपनी पसंद और नापसंद है। जो आदमी जिसको चाहे फॉलो कर सकता है, जिसकी जहाँ पे तस्वीर लगाना चाहे लगा सकता है। किसी दूसरे को ये हक नहीं है कि वो उसको क्रिटिसाइज़ करे कि उसने तस्वीर क्यों लगाई है।
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਸਿਹਤਮੰਦ ਤੇ ਬਾਡੀ ਬਿਲਡਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਐਸ ਐਚ ਓ ਕਿਹਾ ਕਰੋ। ਆਓ ਅੱਗੇ ਚੱਲੀਏ। उनकी आपस में गर्मी सर्दी चल रही है, उस पर आप क्या कहती हैं?
उन दोनों को आपस में पहली बार लड़ना नहीं चाहिए। अगर कोई ऐसी बात भी है तो दूसरे के ऊपर तनकीद दूसरे को बीच में नहीं लेके आना चाहिए, तीसरे बंदे के ऊपर तबसरा नहीं करना चाहिए। आपस में जो भी है वो एक दूसरे से मुखातब करके बात करें।
तो जो साइमा को बीच में ले आए हैं कि उनका मुजरा देखें जाके, वो क्या बात?
नहीं, वो बिल्कुल गलत बात है, वो उसको नहीं नहीं लेके आना चाहिए, ये तो उनका वो एक अलग मैटर है।
ट्विटर पर जंग चल रही है, उसके बारे में आप क्या कहते हैं?
अगर आप सेल्फ रिस्पेक्ट किसी को देंगे, आगे से उसका रिटर्न उस तरह आएगा। किसी को टॉन्ट करना, किसी को जुगत लगा के कोई बात करना, ये बिल्कुल बुरी बात है, बिल्कुल गलत बात है। अच्छे लोगों का ये शेवा नहीं है, ठीक है जी। जो पढ़े लिखे क्वालिफाइड और जो एजुकेटेड लोग हैं वो तो कम अज़ कम ऐसा नहीं करते।
अच्छा ये बताएं सर, आप करते क्या हैं?
एडवोकेट हाई कोर्ट हूँ जी।
जी माशाल्लाह। सर ऐसे हमारे दोस्त वकील होते हैं जिनके फटे पे कोई नान टिक्की रख के चला जाता है तो वो कहते हैं और बेड़ा करके जाए और मेरी फाइलें खराब कर देती ने। उनकी लड़ाई के बारे में आप क्या कहते हैं?
लड़ना तो सर अच्छी बात नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ ऐसी हो, सियासत हो या कोई बेसिकली मुफाहमत से बैठ के हर चीज़ को तय कर लेना चाहिए, ना कि आप किसी पे तनकीद करें वो आप पे तनकीद करें, इससे लड़ाई बढ़ती है। मेरा तो यही राय है।
ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜਿਹੜੇ ਬਿਸਕੁਟ ਚਾਹ 'ਚ ਡੁਬਾਉਂਦੀ ਏ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਮੈਂ ਮਰ ਗਈ, ਮੇਰਾ ਤੇ ਬਿਸਕੁਟ ਹੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਿਆ। shaan shahid की और nusrat javed साहब की ट्विटर पर जंग चल रही है और उन दोनों के बारे में आप क्या कहते हैं?
सर मैं ये कहता हूँ कि ये दोनों पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार हैं, कोई बच्चे थोड़ी हैं कि इस तरह आपस में लड़ें। ये छोटी मोटी बातें जो हैं, एक दूसरे के ख़यालात और एक दूसरे की कदर करनी चाहिए। ये लड़ना अच्छी बात नहीं है।
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਭਰਾ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੋਟੀ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਭਾਈਆ ਇੰਨੇ ਤੇ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਿੰਨਾ ਤੂੰ ਲੰਗਰ ਕਰ ਗਏ ਹੈ। ये बताएं कि shaan की और nusrat javed साहब की जो लड़ाई चल रही है उसमें आप क्या कहते हैं?
सर उसमें ये है कि shaan जो shaan जो है हमारा पाकिस्तान का फ़ख्र है, हीरो है, और जो nusrat javed हैं वो भी हमारे हीरो हैं, लेकिन इन दोनों में बहुत फ़र्क है।
जी
अपनी अपनी लड़ाई लड़नी चाहिए, इसमें ये नहीं है कि हम किसी के ज़ातियात के ऊपर उतर आएँ।
shaan साहब को भी चाहिए कि थोड़ा सा दरगुजर करते। जब आपको पता हो कि हमारे एक जुमले से जो है वो चीज़ें बहुत ज़्यादा आगे निकल सकती हैं, तो बड़े ज़र्फ़ का मुज़ाहरा करना चाहिए।
अच्छा ये बताएं कि आपका नाम क्या है?
मोहम्मद नवीद भट्ट।
मोहम्मद नबी भट्ट। ਲੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਸਮ ਚੁਕਾ ਲੋ, ਰੱਬ ਦੀ ਸਹੁੰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਐਡਾ ਕਾਲਾ ਬੱਟ ਨਹੀਂ ਜੇ ਵੇਖਿਆ। ਖੈਰਾਂ ਹੋ ਜਾਣ। ये तस्वीर लगाना गुनाह है और nusrat javed साहब जो हैं वो बड़ा गुस्सा कर गए हैं।
नहीं, ऐसे तो नहीं होना चाहिए। shaan shahid भी एक बहुत बड़ा एक्टर है और दूसरे भी, वो भी उनका भी नाम है, लेकिन ऐसे नहीं होना चाहिए। उनको ये इस मसले को छोड़ देना चाहिए और आपस में फ्रेंडशिप कर लेनी चाहिए।
ਲੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਰਟੂਨ ਬੜੇ ਪਸੰਦ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਕਾਰਟੂਨ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਬੱਤੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। आओ आगे चलिए। ट्विटर पे जंग चल रही है, उसके बारे में आप क्या कहते हैं?
मैं तो कहता हूँ लड़ना नहीं चाहिए, दोनों आप मुसलमान हैं, हम सब भाई है, लड़ना नहीं चाहिए, आपस में दोस्त होना चाहिए। दोनों अच्छे, एक राइटर है, एक अच्छे स्टार है, तो मेरे ख्याल से लड़ना नहीं चाहिए दोनों को।
लो नाज़रीन, एक पठान हॉस्पिटल में था, उसने अपने दोस्त को बोला जाओ सिस्टर को बुला के लाओ। वो सिस्टर को बुलाने के लिए गिलगित बल्तिस्तान चला गया। पंद्रह दिन के बाद वापस आया, बोला तुम किधर गया था लाला? कहता मैं तो सिस्टर को घर से लेने गया था। उसने कहा मैंने तो कहा था कि वार्ड से सिस्टर को बुला के लाओ। उन दोनों की लड़ाई के मुतल्लिक आप क्या कहते हैं?
मैं तो उनसे यही कहूँगा कि उनको नहीं लड़ना चाहिए आपस में। आपस में भाई भाई हैं तो आपस में मिल के रहें आपस में।
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ਾਦੀ ਹਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖਲੋਤਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਦੇਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾੜੇ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਵਾਂ, ਨੋਟ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟਣੇ। उनकी इस फाइट पे आप क्या कहते हैं?
मैं समझता हूँ कि shaan हमारी पाकिस्तान की शान है और nusrat javed साहब हमारी आन है। उन दोनों को मैं ख़राज तहसीन पेश करता हूँ कि उनकी अपनी अपनी खिदमात हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो आर्जी लफ्ज़ी जंग है ये भी ख़त्म हो जाएगी और पाकिस्तान की शान को और आन को आगे लेके चलेंगे इंशाअल्लाह।
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਮਿੱਠੇ ਭਰਾ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਲੂਣੇ ਚੌਲ ਖਾ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਮਿੱਠੇ ਚੌਲ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। क्या कहते हैं?
मेरा ख्याल है उनको शर्म आनी चाहिए। ये ऐसी लड़ाइयाँ हैं जो इशू लेस हैं और इशू लेस को जो है ना इशू बनाना, मेरा ख्याल है कि वो वायरल होना चाहते हैं।
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਬਾਡੀ ਬਿਲਡਰ ਭਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਿਗ ਸ਼ੌ ਨੂੰ ਘਸੁੰਨ ਮਾਰੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਦੰਦ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇ। इसका मतलब आप क्या कहते हैं?
मेरा कहना तो यही है कि हर एक इंसान की अपनी राय है, वो चाहे जिसको मर्ज़ी सपोर्ट करे अपने ज़मीर के मुताबिक और किस जिसको चाहे ना करे। अगर उसने इमरान खान को सपोर्ट किया, उसके उसकी फ़ैन फॉलोइंग में उसकी तस्वीर लगाई है उसकी चाहत में, तो वो जिसकी मर्ज़ी लगाए। अगर नुसरत साहब कहते हैं कि मैंने नवाज़ शरीफ की लगानी है तो चाहे वो नवाज़ शरीफ की लगा ले।
ਲੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅਸੀਂ ਸੱਜਣਾ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ Film Star shaan shahid ਔਰ nusrat javed Pakistan ਦੀਆਂ ਦੋ ਵੱਡੀਆਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਿਆਰ ਦਾ ਤੇ ਅਮਨ ਦਾ, ਸੁਲਹ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਹਸਤੀਆਂ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਲੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦੇਣਾ। JanuBaba ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ Maskharian ਚੈਨਲ ਤੇ। खैर हो आपकी।